नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का To The Point channel में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में एग्जाम से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें आपको बताने वाले हैं, जैसे कि पेपर को हल करने का सही तरीका क्या है, कैसे आपको पेपर सॉल्व करना है, कौन-कौन सी बातें हैं जिसे आपको ध्यान में रखना है, इन सभी के बारे में बात करेंगे। इसलिए आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए और जो भी बातें आपको बताई जाएंगी यदि आप उसे फॉलो करते हैं तो निश्चित रूप से आप एग्जाम में काफ़ी अच्छा स्कोर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों देखेंगे कि परीक्षा केंद्र पर आपको क्या-क्या लेकर जाना है, क्योंकि दोस्तों इस बार जो परीक्षा केंद्र है वह काफ़ी दूर बनाया गया है और इसमें दोस्तों जल्दबाजी में आप यदि महत्वपूर्ण चीज़ें ले जाना भूल जाएंगे तो परीक्षा केंद्र पर आपको समस्या हो सकती है। इसलिए दोस्तों सबसे पहले देखेंगे कि आपको परीक्षा केंद्र पर क्या-क्या लेकर जाना है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको अपना प्रवेश पत्र लेना है। इसके साथ में आपको एक मूल पहचान पत्र जैसे कि आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड या मतदाता पहचान पत्र या ड्राइविंग लाइसेंस या पासपोर्ट, इसमें से कोई भी एक आपको मूल पहचान पत्र के रूप में लेकर जाना है। और इसके बाद दोस्तों पहचान पत्र की एक फोटो कॉपी भी आपको लेकर जाना है। जो भी आप मूल पहचान पत्र ले जाएंगे उसकी एक फोटो कॉपी भी आपको लेकर जाना है। इसके साथ में दोस्तों दो पासपोर्ट साइज की फ़ोटो भी आपको रखना है अपने पास, दो पासपोर्ट साइज की फ़ोटो भी रखना है और नीला अथवा काला बाल पॉइंट पेन आपको ले जाना है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों बाल पॉइंट पेन का प्रयोग आपको वहां पर गोले भरने के लिए करना होगा। ओ एम आर सीट में जब आपको भरना होगा तो नीला अथवा काला बाल पॉइंट पेन का ही प्रयोग करना है। मार्केट से आप दस रुपये की एक पेन ले सकते हैं, नीला या काला कोई भी आप ले सकते हैं। दस रुपये की एक आती है बाल पॉइंट पेन, उससे आप आसानी से ओ एम आर वगैरह भर सकते हैं। तो ये पांच चीज़ें आपको जरूर लेकर जाना है, क्योंकि बिना इसके दोस्तों एंट्री नहीं होगी, ठीक है। इसके बाद दोस्तों मान लेते हैं कि ये सभी पांच चीज़ें लेकर आप परीक्षा हॉल में पहुंच जाते हैं। अब परीक्षा हॉल में आपको पेपर कैसे सॉल्व करना है ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो आइए देख लेते हैं आपको पेपर कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहले दोस्तों परीक्षा हॉल में पहुंचने के बाद आपको बिल्कुल शांत रहना है, अनावश्यक किसी से बात नहीं करना है, चुपचाप अपना ओ एम आर सीट अच्छे से और बहुत ही सावधानी से भरना है। इसके बाद दोस्तों जब पेपर आपको मिलेगा तो सबसे पहले जो सबसे सरल प्रश्न है जिसे देखते ही आप उसका उत्तर बता सकते हैं, उन प्रश्नों को सबसे पहले हल करना है, ठीक है। कठिन प्रश्नों को आपको पहले हल नहीं करना है, जो सरल प्रश्न है पहले उन्हें हल करना है। हो सकता है दोस्तों पहला, दूसरा, तीसरा प्रश्न आपको नहीं आ रहा है, इस सिचुएशन में आपको घबराना नहीं है, क्योंकि दोस्तों कभी-कभी ऐसा होता है कि जो कठिन प्रश्न है वह पहले आ जाता है और जो सरल प्रश्न होता है वह बीच में या फिर अंत में होता है। तो इस सिचुएशन में आपको घबराना नहीं है, आपको केवल जो सरल सरल प्रश्न है उसको सबसे पहले हल करना है। ठीक है, आपको एक से लेकर सौ प्रश्नों तक पहले सरल प्रश्नों को पूरा हल कर लेना है। इसके बाद जो कैलकुलेशन वाले प्रश्न हैं उनको हल करना है, जैसे कि मैथ, रीजनिंग, तालिका, ग्राफ। इन सभी प्रश्नों को दोस्तों अंत में हल करना है, इनको पहले नहीं हल करना है, इनको अंत में हल करना है जो कैलकुलेशन वाले प्रश्न हैं। ठीक है, इस तरह से आपको पूरा पेपर हल करना है। अब आपके मन में यह प्रश्न होगा कि सर कितना प्रश्न हल करना है, क्योंकि इसमें माइनस मार्किंग भी है, ज़्यादा प्रश्न हल करेंगे तो माइनस मार्किंग से नंबर कट जाएगा। तो यहाँ से दोस्तों आपको ध्यान से समझना है। देखिए दोस्तों, इस परीक्षा में एक बटा चार की माइनस मार्किंग है और इस माइनस मार्किंग से आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। एक बटा चार की माइनस मार्किंग है, लेकिन इससे आपको बिल्कुल घबराना नहीं है। देखिए दोस्तों, कम से कम पचासी से नब्बे प्रश्नों को हल करना है, इससे कम आपको बिल्कुल नहीं करना है। ध्यान रखिएगा, पचासी से नब्बे प्रश्नों को आपको हल करना है, इससे कम आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप सोच रहे हैं कि साठ से सत्तर प्रश्न मुझे आ रहा है और मैं केवल इतना ही प्रश्न हल करूंगा क्योंकि इसमें माइनस मार्किंग है, तो ये आपकी सबसे बड़ी गलती होगी। क्योंकि दोस्तों जब आप सत्तर प्रश्न हल करके आएंगे तो उसमें से कम से कम आठ से दस प्रश्न निश्चित रूप से गलत होगा, क्योंकि जल्दबाजी में और टाइम का अभाव रहता है, इससे कुछ ना कुछ प्रश्न गलत हो ही जाते हैं। और यदि सत्तर में दस प्रश्न गलत हो गया तो आप साठ पर आ जाएंगे और उसमें कुछ माइनस मार्किंग कट जाएगा तो आप पचपन से लेकर सत्तावन नंबर पर आ जाएंगे और इतने नंबर लाने से कोई फायदा नहीं होगा। इसलिए दोस्तों कम से कम पचासी से नब्बे प्रश्नों को हल करना है। यदि आप नब्बे प्रश्न हल करके आएंगे और उसमें से दस प्रश्न गलत भी हो जाएगा तो आपका अस्सी नंबर बचेगा और इसमें से कुछ माइनस मार्किंग कट जाएगा तो भी आपका पर्याप्त अच्छा स्कोर रहेगा। इसलिए माइनस मार्किंग से आपको डरना नहीं है, अच्छे से आपको पेपर हल करना है। जितना आपने पढ़ा है वह आपके लिए पर्याप्त है, अब आपको अलग से पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। तो इस तरह से यहाँ पर जितनी भी बातें आपको बताई गई हैं इसे आप लोग जरूर फॉलो करिए। खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, मुस्कुराते रहिए और सभी को ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। जितनी भी बातें आपको बताई गई हैं इन बातों को आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा लाभ मिलेगा। तो वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। अब आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।